दोस्तो आचारे चान के किनीतियां संसार की सरफसेष्ट नीतियों में से एक मान जाते हैं आचार्षेट चांगते सास्तर होने के सासाथ, एक मांधाजनेते गिवन कूटनेते किती, उनिके द्वारा बताई गई चांग की निति को सेखने से आप जीबन के सिप समझा को आसानी से सुलजा सकते हैं जानक के नीती का ग्यान आपके लक्ष को पूरा करने में साहक से दो सकता है दोस्तो यदि आपका प्यार आपसे रूट गया है जिससे आप प्यार करते हैं बे आपसे प्यार नहीं करता आप उससे बाते करना चाहते हैं लेकिन वे आपसे बात नहीं करता, चाहिए बैपरोस हो या मैला हो, अपने रूटे प्यार को मनाना चाहते हैं, बैपरोस हो या मैला हो, आपका रूटा प्यार को आपके पास आएगा, तो दोस्तो आए जानते हैं, जिसे करने के बाद, आप अपने रूटे प्यार को मना सकत हैं चाया बेब परूस हो या मैला हो आपका रूटा प्यार कुछी के पास आईा दूस्तो इसके लिए आपको सबसे पहले एक चुटकी अलदी है को लेना है सिर्फ एक चुटकी अलदी है पिर आप इस अलदी को एक कागज पर रख लें उस उस पैयार के बारे में आपको सूचती रहना है, आपको पंतरह मिनट तक ध्यान करना है, पर इस कागज को मूड कर आप जनस होते हैं, उसी बेस्तर के नीचे रख लेना है, पिर अगले दिन निकालना है, और इसी प्रकार से आपको करना है, साथ दिनों तक आपको इस बिदी को करना है साथ दिन बाद आप इस अल्दी को किसी भी खाने की चीज में मिला के उस पुरुस या मैला को कला देना है यदि आप ऐसा करने में असा पालें तो स्वेम के काने में आप इस अल्दी को मिला सकते है दोस्तो बस आपको उतना ही करना है अतना करते ही यह उपाई हो जाएगा दोस्तो आपको इस उपाई को किसी गलत नियस से नहीं करना है अपने प्यार को पाने के लिए अपने रूटे प्यार को मनाने के लिए आपको इस उपाई को करना है तो दोस्तो इस उपाई को एक बार बस से करें जैसे करने के बाद आप अपने प्यार को उपा सकते हैं अपने रूटे प्यार को मना सकते हैं तो दोस्तो आज के इस वीडियो में बस अतना है वीडियो आपको कैसा लगा नीच कमेंट बॉक्स में जरूर लेखे अगर आप बगवान स्रीकिशना जी के सचे भकते हैं तो नीच कमेंट बॉक्स में जैस्रीकिशना राधे राधे जरूर लेखें वीडियो देखने के बोट बोट दनी बाद